वेलकम फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने channel Poonam's garden and recycling creativity. तो आप देख सकते हैं ये वीडियो में आप सुंदर सुंदर से किस्थेनियम गुलदावदी के फ्लावर, जो काफ़ी कलर की वैरायटी हमारे गार्डन में अभी आप देख सकते हैं फ्लावर भी खिले हुए हैं। तो अभी जैसे कि हम सभी जानते हैं कि विंटर हमारा जा चुका है और हमारा किस्थेनियम विंटर प्लांट है। तो अभी जितने भी किस्थेनियम के प्लांट हैं उनके फ्लावर सूख चुके होंगे और अभी इनका फ्लावरिंग टाइम ख़त्म हो चुका है। तो जल्दी ही हमारा जो प्लांट है वो भी सूख सकता है, मर सकता है अगर आप उसकी अच्छे से केयर नहीं करेंगे। तो इसको अपने गार्डन में बनाए रखने के लिए, सेव करने के लिए, नेक्स्ट सीज़न में इस, इसको लगाने के लिए आपको क्या करना है वो सब मैं आपको बताऊंगी। तो जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलता रहे और आप मेरा वीडियो देख करके अपने गार्डन में फ्री में प्लांट ऐड कर सकें, कटिंग से, सीड्स से। वो सब नुस्खे मैं आपको बताऊंगी जिससे आप फ्री में ही अपने गार्डन में बिना कुछ खर्चा किए सुंदर सुंदर से प्लांट और प्लांटर भी तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स, वो भी वेस्ट मटेरियल से। क्योंकि मैं वेस्ट मटेरियल से प्लांटर तैयार करती हूँ, वो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर जा कर के मैंने वो वीडियो भी पोस्ट किया हुआ है, तो जल्दी कीजिए, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट और मैं आपको बताती हूँ। तो फ्रेंड्स ये है हमारा किस्थेनियम गुलदावदी का प्लांट। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से अभी इसकी कंडीशन बिल्कुल हो चुकी है ख़राब। तो अभी हमारा जो प्लांट है हो सकता है सूख भी जाए या फिर बचा भी रहे, तो दोनों ही कंडीशन में हम इसको सेव करने की कोशिश करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये हमारा फ्लावर है और फ्लावर अभी सूख करके कुछ इस तरह से स्पेंड हो चुका है और ये देखिए बिल्कुल ख़राब होने लगे हैं इसके फ्लावर। तो इसे हम, मैं आज आपको सीड्स निकालना, सेव करना सिखाऊंगी। आप सीड्स इससे कलेक्ट करके कैसे रख सकते हैं नेक्स्ट सीज़न में ग्रो करने के लिए फ्रेंड्स। तो ये जो फ्लावर है आप इसको बहुत धीरे से निकालेंगे क्योंकि इसका जो सीड्स है वो साइज़ में बहुत छोटा होता है फ्रेंड्स। तो आपको बहुत केयर तरीके से इसको निकालना है, बहुत सावधानी से निकालना है। और आपको इसके मैं सीड्स दिखाती हूँ, कुछ इस साइज़ में आपको इसके सीड्स मिलेंगे जो आप अगर ध्यान से नहीं देखेंगे तो शायद आप उनको मिस कर दें। तो मैं आपको ये दिखाती हूँ हमारी बर्ड्स में जो आप छोटे-छोटे साइज़ के, ये देखिए ये हैं इनके सीड्स। तो आप इनको कलेक्ट करके रख सकते हैं नेक्स्ट सीज़न में ग्रो करने के लिए। तो फ्रेंड्स ये था मेरा वीडियो, अगर आपको अच्छा लगा तो ज़रूर बताइएगा कमेंट्स बॉक्स में। Bye bye, take care, happy gardening.